Brokerage Reports भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं एक्शन में। अगेन जिस तरह ब्रोकरेज खबरों में गैस कंपनियां शामिल हैं, ब्रोकरेजेस के रेडार पर भी गैस कंपनियां हैं। इसके अलावा IT pack भी है जो कि ब्रोकरेजेस के फोकस में है। फोकस एरिया में क्या कुछ है जानते हैं वामाक्षी से। बताएं वामाक्षी, आज Brokerage Reports कौन सी हैं? Good morning.
Well good morning Mansi. शुरुआत करते हैं हम डिलीवरी की तरफ से। सिटी ने खरीदारी की राय बरकरार रखी, लक्ष्य रखा 688 प्रति शेयर का। उनके मुताबिक जो ई कॉमर्स के लिए सेल्स है वो काफ़ी मजबूत रहे हैं, मगर उन्होंने उनके एफ वाई ट्वेंटी थ्री के ई कॉमर्स पार्सल वॉल्यूम्स को घटाया है करीब छः प्रतिशत तक। उन्होंने एफ वाई ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी फोर दोनों के लिए आय की जो एस्टिमेट्स है उसको भी करीब बारह प्रतिशत से घटाया है। वो flattish year on year adjusted EBITDA margin expect कर रहे हैं एफ वाई ट्वेंटी थ्री में, और टारगेट प्राइस को इसी के चलते उन्होंने करीब सात प्रतिशत तक घटाया है, सिक्स एटी एट प्रतिशत का टारगेट प्राइस दिया है। मगर रोबस्ट फेस्टिव सीजन के चलते उन्होंने डिलीवरी पर खरीदारी की राय को बरकरार रखा है। IT शेयरों पर अब फोकस करते हैं। Morgan Stanley की तरफ से रिपोर्ट आ रही है, उनके मुताबिक IT के लिए डाउनग्रेड्स अभी भी जारी है, मार्जिन प्रेशर्स जो है वो दूसरे तिमाही में कंटिन्यू होते हुए नजर आ रहे हैं और जो quarter on quarter growth rates है वो इन लाइन या बेहतर हो सकते हैं F, Q one of F Y twenty three से। और वो जो एफ वाई ट्वेंटी थ्री के लिए रेवेन्यू गाइडेंस काफ़ी IT company से इतनी अच्छी से नहीं आई है, इसी के चलते वो अज्यूम कर रहे हैं कि शायद second half of F Y twenty three के लिए आउटलुक इतना अच्छा नहीं नज़र आ रहा है। स्टॉक्स भी काफ़ी रेंज बाउंड हो सकते हैं और वो इन्फोसिस को प्रेफर करते हैं टीसीएस के ऊपर। इन्फोसिस के लिए लक्ष्य रखा है 1550 और वो एम्फोसिस को प्रेफर करते हैं एलटीटीएस के ऊपर। अब फोकस करते हैं गैस स्टॉक्स पर, तो काफ़ी सारी ब्रोकरेजेस आ रही है। CLSA की राय जान लेते हैं पहले। गवर्नमेंट ने इंक्रीज अनाउंस की है डोमेस्टिक एपीएम गैस प्राइसेस में और फॉर्मूला बेस्ड डोमेस्टिक प्राइसेस को करीब 40% से बढ़ाया है। Hike around F Y twenty two, F Y twenty four का जो ईपीएस है ओएनजीसी के लिए और ऑयल इंडिया के लिए उसको करीब 18% और 27% से बढ़ा सकता है रिस्पेक्टिवली। एमजीएल और गुजरात गैस को और 13 से 14% का प्राइस हाइक करना पड़ेगा सीएनजी और पीएनजी में। मार्जिन हालांकि नेगेटिव रह सकते हैं सिटी गैस प्लेयर्स के लिए और इसी के चलते जो गे, गेल का एलपीजी बिजनेस है उसके रॉ मटेरियल कॉस्ट बढ़ते हैं। सिटी की बात करें तो सिटी के मुताबिक CGD यानी कि सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन स्टॉक्स को नियर टर्म वीकनेस नजर आएगी। प्राइस हाइक्स नेगेटिवली इम्पैक्ट करते हैं गेल को और ओएनजीसी को फायदा होता है। डेवलपमेंट्स प्राइसिंग पे और एलोकेशन पे लिए ये की मॉनिटेबल होगी आगे चलते हुए। Jefferies की राय जान लेते हैं। Jefferies के मुताबिक गेल का एलपीजी प्रॉफिटेबिलिटी शार्पली फॉल हो सकता है फीड स्टॉक कॉस्ट के चलते। आरआईएल को मार्जिनल बेनिफिट हो सकता है। गेल और आईजीएल और महानगर की लूजर्स है, महानगर गैस यानी कि एमजीएल की लूजर्स है Jefferies के मुताबिक।
बिल्कुल वामाक्षी, शुक्रिया ये सारे Brokerage Reports हमें बताने के लिए। लॉजिस्टिक्स प्लेयर्स फोकस में है, सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियां और IT pack पर भी नजर रहनी चाहिए।